करना है खास तो चलो हमारे साथ, करना है खास तो चलो हमारे साथ, सिविल की बात गुरुजी के साथ।
हेलो इंजीनियर्स, आप सभी का स्वागत है civil Guruji the civil engineers training institute में। होपफुली गाइस, इस क्वारंटाइन के वक्त आप सभी अपने अपने घरों पे सेफली होंगे और इसी क्वारंटाइन के वक्त हमने डिसाइड किया है कि आपके लिए कुछ छोटे छोटे कोर्सेज हम यहाँ पर लेकर आएंगे जिसमें आपको बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल और यूजफुल हो आपके आगे करियर के लिए। तो गाइस, आज का ये वीडियो हमारे checklist while receiving drawings के बारे में है कि क्या सारे ड्राइंग्स हमारे पास साइट में काम करने को आती है, उनमें हमें क्या क्या चेक करना होता है, उन ड्राइंग्स की क्या इंपॉर्टेंस है और उसे किस तरह से हम आगे रीड आउट करेंगे, इस चीज़ के बारे में हम जान जाए। तो गाइस, जो हमें चेकलिस्ट परफॉर्म करने हैं और जो हमारी सारी ड्राइंग्स की उसमें सारी हमारी ड्राइंग्स जो होती है, तो गाइस आप देख रहे हैं यहाँ पे आपकी कौन सी कौन सी चेकलिस्ट होती है। नगर निगम submission drawing, layout drawing, working drawing, RCC drawing, plumbing drawing, electrical drawing and landscape drawing. ये सारे ड्राइंग्स के चेकलिस्ट के बारे में हम आज जानेंगे इस वीडियो में। आइए देरी ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और चलते हैं सबसे पहले नगर निगम सबमिशन ड्राइंग। उसके चेकलिस्ट से पहले हमें ये जानना जरूरी है कि सबमिशन ड्राइंग होती क्या है। तो पहले उसे जानते हैं कि सबमिशन ड्राइंग होती क्या है। Guys, A submission drawing or architectural drawing is a technical drawing of a building that falls within the definition of design or architecture design. Submission drawing are used by architects, site engineers or supervisor and other for a number of purposes to develop a design idea into a coherent proposal, to communicate ideas and concepts, to convince clients of the merits of a design, to enable a contractor to construct it as a record of the completed work and to make a record of a building that already exists. ठीक है गाइस, ये रहा आपका डेफिनेशन सबमिशन ड्राइंग की आपका सबमिशन ड्राइंग होता क्या है। तो आपको गाइस मैं और अच्छे से समझाता हूँ। सबमिशन ड्राइंग को नक्शा भी बोलते हैं और ब्लू प्रिंट भी बोलते हैं। ठीक है गाइस, जो आपकी सबमिशन ड्राइंग होती है वो जाती है नगर निगम या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास। जब हम परमिशन के लिए ड्राइंग भेजते हैं तो वो जो ड्राइंग होती है उसे हम कहते हैं सबमिशन ड्राइंग। आइए दोस्तों जानते हैं कि क्या क्या डिटेल्स रिक्वायरमेंट होती है सबमिशन ड्राइंग के लिए। अब जैसे गाइस अभी देख पा रहे हैं सबमिशन ड्राइंग का पूरा चार्ट है कि ये जो सबमिशन ड्राइंग होती है किस तरह से होती है। इसमें बहुत सारे डिटेल्स दिए होते हैं और उन डिटेल्स के बारे में जानने के लिए कि क्या है वो डिटेल्स। तो सबसे स्टार्टिंग में रहता है तो सबसे स्टार्टिंग में रहता है गाइस फ्लोर प्लान कि क्या क्या दिए हुए हैं फ्लोर प्लान में। जैसे कि हमारा ग्राउंड फ्लोर है तो ग्राउंड फ्लोर प्लान, तो उसके साथ फर्स्ट फ्लोर भी है तो फर्स्ट फ्लोर प्लान। तो दोस्तों फ्लोर प्लान में दो चीज, ground floor plan and first floor plan. अब बात करेंगे एलिवेशन के बारे में। ये दिख रहा है गाइस आपको एलिवेशन। अब बात करेंगे एलिवेशन के बारे में कि उसमें हम कितने तरह के एलिवेशन दे सकते हैं। दोस्तों मिनिमम एक साइड का एलिवेशन देना जरूरी है। अगर आप चाहते हैं कि दूसरी साइड का भी एलिवेशन दे तो आप दूसरे साइड का भी एलिवेशन दे सकते हैं। तो ये एलिवेशन हो गया। तो सबमिशन ड्राइंग में floor plan, elevation and third उसका एक सेक्शनल व्यू, जो हमारे प्लानिंग है उसका एक सेक्शनल व्यू हमें वहां पर देना होता है। जैसे गाइस देख पा रहे हो ये आपका सेक्शन व्यू है। अब सबमिशन ड्राइंग में नेक्स्ट ड्राइंग होती है सेप्टिक टैंक डिटेल। देखो गाइस हमारी अब जो सबमिशन ड्राइंग होती है ये आपकी एक पूरी सबमिशन ड्राइंग है, तो इसमें हमारी नेक्स्ट ड्राइंग क्या होगी guys, septic tank detail. Septic tank detail का एक क्रॉस सेक्शन है और उसका एक एलिवेशन बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर हमारे में ड्राइंग में हमारे प्लानिंग में रेन वाटर हार्वेस्टिंग डालते हैं, अगर हमारे प्लानिंग में इंक्लूड रहता है तो दोस्तों उसकी भी डिटेल्स हमें देनी होती है। लेकिन आज के टाइम में दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सभी आगे चल के जब भी घर का प्लानिंग करवाए तो दोस्तों उसमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग जरूर रखिए, क्योंकि आज के वक्त और फ्यूचर जनरेशन के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग से हम किस तरह से वाटर बचा सकते हैं और हमारा ग्राउंड वाटर टेबल है उसको किस तरह से इंक्रीज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे आप कभी भी प्लान करें तो अगर आप आर्किटेक्ट या इंजीनियर हैं तो आप अपने क्लाइंट को जरूर सजेस्ट करें कि सर आप अपने घर में रेन वाटर हार्वेस्टिंग जरूर लगवाना चाहिए। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट पॉइंट फिर से रिकॉल करते हैं। पहला आता है आपका floor plans, elevation, section, septic tank details and last आपका रेन वाटर हार्वेस्टिंग। ठीक है गाइस, तो ये सारे डिटेल्स कंप्लीट हमारे सबमिशन ड्राइंग में होते हैं जब हम पास कराने के लिए जाते हैं नगर निगम या म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन में। ओके गाइस, तो दोस्तों ये हमारी ड्राइंग के बारे में हो गया। लेकिन अब हम जानेंगे कि क्या और एक्स्ट्रा कंटेंट होता है हमारे सबमिशन ड्राइंग में जो बहुत यूजफुल रहता है। जैसे कि देख पा रहे हैं डिटेल्स दी हुई है, यहाँ पे कुछ डिटेल्स दी हुई है, देख पा रहे हैं गाइस। ये डिटेल्स है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें हमारा एरिया स्टेटमेंट रहता है। एरिया स्टेटमेंट मतलब जो हमारा प्लॉट के एरिया है वो कितना है, उसमें हमारा बिल्टअप एरिया कितना है, ये सारी डिटेल्स हमें एरिया स्टेटमेंट में दी रहती है। और साथ ही ओनर डिटेल्स भी दी रहती है, उसका प्लॉट का एरिया और लोकेशन भी दिया रहता है। साथ ही साथ जिस आर्किटेक्ट या इंजीनियर प्लानिंग किया है, डिजाइन किया है, उस आर्किटेक्ट और इंजीनियर के सिग्नेचर के लिए कंटेंट भी होता है।
जैसे गाइस यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे आपका ओनर का नाम आएगा, ओनर का सिग्नेचर, और यहाँ पे आपका जो भी आपका आर्किटेक्ट और जो भी आपका इंजीनियर आएगा उसका सिग्नेचर आएगा। ठीक है गाइस, तो दोस्तों ये जो प्रॉपर कंप्लीट जो सेटअप है ड्राइंग का प्लस इंफॉर्मेशन का जो कंप्लीट शेड्यूल है, ये पूरा मिलके बनता है सबमिशन ड्राइंग। और ये सबमिशन ड्राइंग जाती है गवर्नमेंट के पास पास होने के लिए, नगर निगम या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के पास। ओके गाइस, तो गाइस यही आपका सबमिशन ड्राइंग होता है। अब इसके बाद आता है आपका गाइस इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज, कि इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज क्या होती है। तो गाइस जैसे कि आप सबमिशन ड्राइंग बनाते हैं तो उसमें एक आपके कारपेट एरिया होता है, बिल्टअप एरिया होता है, सुपर बिल्टअप एरिया होता है, प्लॉट साइज, प्लॉट एरिया, ये सभी चीज होता है। उसी चीज से आप बनाते हैं तो उसको हम बोलते हैं इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज। ठीक है गाइस, आपको मैं शो करता हूँ। यहाँ पे दिया हुआ है carpet area, built up area, super built up area, setback area, plot area, floor area ratio, floor space index, ground coverage और परसेंटेज कवरेज। ये आपको कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं गाइस, तो आपको मैं हर एक पॉइंट को अच्छे से डिस्कस करके बताऊंगा कि क्या चीज होती है, वो कैसे यूज किया जाता है, किसको क्या बोलते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा प्लॉट एरिया और प्लॉट साइज। जो ये लेंथ है गाइस, जो ये लेंथ है टोटल लेंथ और विड्थ, इसको हम बोलेंगे। ठीक है गाइस, प्लॉट साइज, लेंथ और विड्थ। तो मान लीजिए 12 आपका लेंथ हो गया गाइस, 12 आपका लेंथ है और 21 आपका क्या है गाइस, विड्थ है, that's it. इसको हम बोलेंगे प्लॉट साइज। आपको मैं फिर से बता रहा हूं। तो मान लीजिए जो ये 12 बाई 21 का आपका प्लॉट है, तो 12 क्या होगा गाइस, ये आपका 12 है और ये जो है गाइस ये आपकी विड्थ है 21, तो इसी को हम बोलते हैं प्लॉट साइज। अब होता है गाइस हमारा प्लॉट एरिया, कि प्लॉट एरिया क्या होता है। प्लॉट एरिया में लेंथ और विड्थ को मल्टीप्लाई कर दो तो वो होगा that is आपका plot area. Plot area metre square में और प्लॉट साइज मीटर में रिप्रेजेंट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जैसे ये रोड है, ये आप देख पा रहे हैं ये रोड है, और ये जो ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन दिख रही है, ये आपका बाउंड्री वॉल दिख रहा है, पूरा एरिया को कवर कर रहा है, पूरा एरिया को टोटल रिप्रेजेंट कर रहा है। और ये एक घर है, ये बिल्टअप कहलाएगा। ठीक है गाइस, जैसे कि आपका ये घर है तो ये आपका ये क्या कहलाएगा, बिल्टअप एरिया कहलाएगा। जो घर दिख रहा है आपको ये बिल्टअप है, तो ये है आपका plot area and plot size. ठीक है गाइस, आपको मैं अब दूसरा बता रहा हूँ। दूसरा है क्या, built up area, carpet area and super built up area. अब देखती है built up area, carpet area, super built up area क्या होता है। देखिए कि जैसे कारपेट एरिया, यहाँ जो कलर टिनोशन है वो देखिए हल्का ग्रीन आपको दिख रहा होगा। ये जो बेडरूम है, ये जो बेडरूम है, बालकनी है, टॉयलेट है, ये सब दिख रहा है आपको। एक्सटर्नल वॉल को छोड़ना, ये जो एक्सटर्नल वॉल को छोड़ना, इंटरनल वॉल को छोड़ना, जितना भी एरिया कवर हो रहा है ये पूरा आपका कहलाता है कारपेट एरिया। इसका एक फॉर्मूला बनाते हैं, carpet area equal to built up area. अब बिल्टअप एरिया ध्यान से देखिए, ये ब्लू कलर दिख रहा है आपको गाइस, बिल्टअप एरिया हमारा कौन से में है, ब्लू कलर के में डिनोट है। अब बिल्टअप एरिया जो ब्लू कलर में मार्क किया हुआ है, ये पूरा यहां से जहां तक का आपका मेन वॉल कवर हो रहा है, जहां मेन प्लिंथ उठ रही है, ये पूरा आपका कहलाएगा बिल्टअप एरिया। ये गाइस देख पा रहे हैं जो आपका ये ब्लू कलर का जो आपका मार्क हो रहा है, डिनोट हो रहा है, ये आपका पूरा कहलाएगा बिल्टअप एरिया। नाम से ही समझते होंगे, कारपेट, चटाई, लिटेबल एरिया या लिवेबल एरिया, जहां पे आप रह सकते हो और आसानी से देखिए यहाँ पे है रहा जा सकता है आसानी से, तो ये पूरा कारपेट एरिया कहलाया जाएगा। लेकिन रेरा एक वर्ड यूज कर रहा हूं, रेरा मीन्स क्या होता है, real estate regulation act. Real estate का मतलब आप समझते होंगे खरीदी और बिक्री, प्लॉट की खरीदी और बिक्री, फ्लैट्स की खरीदी और बिक्री, ये सब जो होता है ये रियल एस्टेट के अंदर आ जाता है। तो रियल एस्टेट में थोड़ा सा डेफिनेशन को बदला गया है। ये लॉ आया है 16 में और 2017 में लागू कर दिया गया। इस लॉ के अकॉर्डिंग कारपेट एरिया और कुछ चीजों को थोड़ा बदला गया है। ये इसलिए क्योंकि कुछ स्ट्रिक्ट रूल्स लिए गए हैं खरीदी बिक्री के लिए। जो बिल्डर्स होते थे, जो बायर्स होते हैं, उनको कहीं ना कहीं बायर्स लोग को नुकसान होता है। प्रॉब्लम ये था सिर्फ कि बिल्डर्स लोग अलग अलग रेट चार्ज करते थे, मतलब अलग अलग कारपेट एरिया को मेजर करके उनको रेट्स बताते थे, तो कहीं ना कहीं हमारे बायर को लॉस होता था और ये हर जगह अलग अलग रेट्स से चलता था। इसकी वजह से रेरा एक एक्ट आया जिसमें एक सुनिश्चित कर दिया गया कि इतने एरिया को ही कारपेट एरिया माना जाएगा। और भी बहुत सारे रूल्स इसमें लाए गए हैं हित में, जो बायर्स के हित में लाए गए उसमें रूल्स। तो ये रेरा जो है 500 स्क्वायर मीटर जो एरिया में बता रहा हूँ, 500 स्क्वायर मीटर के ऊपर का ही रेरा में रजिस्ट्रेशन रिकॉर्ड है। अदरवाइज 500 स्क्वायर मीटर के नीचे वाले एरिया अगर आप बनाते हैं तो उसमें रेरा का कोई रोल नहीं होगा। तो गाइस मैं ये पॉइंट्स को फिर से बोल रहा हूँ, अदरवाइज 500 स्क्वायर मीटर के नीचे वाले एरिया अगर आप बनाते हैं तो उसमें रेरा का कोई रोल नहीं होगा। इसलिए दोनों डेफिनेशन को आपको समझनी है। कारपेट एरिया को मैं फिर से डिफाइन कर रहा हूँ। Carpet area equal to built up area, जितना भी बिल्टअप होता है माइनस एरिया ऑफ आउटर और इनर वॉल, ये दोनों को माइनस करके निकलता है कारपेट एरिया। लेकिन रेरा के हिसाब से कारपेट एरिया क्या होगा? Carpet area equal to built up area minus area of outer walls और बालकनी को और बालकनी को नहीं लेंगे इसमें, और बालकनी को नहीं लेंगे इसमें। पहले देखो इसमें लिया जा रहा है, अब ये रेरा का हिसाब से बालकनी नहीं है और उसमें शाफ्ट, ये जो गाइस दिख रहा है, और उसमें शाफ्ट नहीं है, जो सर्विस शाफ्ट लिफ्ट होता है नहीं आएगा, ओपन टेरेस, ये सब कोई काउंट नहीं होता है कारपेट एरिया में। ओके गाइस, इस टर्मिनोलॉजीज का यूज हमें कहीं ना कहीं होगा फ्यूचर में, आपको ध्यान रखना है। रेरा वाली बात बता रहा हूँ, फिर से रिपीट कर रहा हूँ। जब आपके पास एक अथॉरिटी आ जाएगी, मतलब 500 स्क्वायर मीटर के ऊपर का आप कर पाएंगे बिल्टअप, जब आप बना पाएंगे, कंस्ट्रक्शन कर पाएंगे, तभी आपको रेरा का आपको रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड होगा। अदरवाइज 500 स्क्वायर मीटर कम वाले रेरा का रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड नहीं है। और एक चीज और बता दूं मैं, बी या फिर बीटेक की जो डिग्री होती है, इसके बेसिस में हमें जो लाइसेंस मिलता है वो 500 स्क्वायर मीटर तक का एरिया का ही वैलिडेशन है, उसके ऊपर का हम नहीं बना सकते। ठीक है गाइस, ये हमारा लिमिटेशन है। वैसी जो डिप्लोमा वाले हैं उनके लिए 250 स्क्वायर मीटर तक का ही बना सकते हैं और इस प्रकार से कैटेगराइज किया गया है। वैसे ही आर्किटेक्ट का भी कुछ एरिया डिसाइड कर दिया गया है, टाउन एंड कंट्री प्लानिंग कुछ एरिया डिसाइड कर दिया गया है। ऐसे करके हम चलते हैं because सबका एरिया सबको गाइस डिवाइड कर देते हैं। जैसे कि आपका मैंने बताया इंजीनियर्स का अलग है, डिप्लोमा वाले लोग का अलग है, और जैसे कि आपका आर्किटेक्ट वाले लोग का अलग रहता है। तो सबको ऐसे हम चलाते हैं because क्योंकि सबको यहाँ पे कहीं ना कहीं सर्वाइव करना है। तो डिप्लोमा वाले थोड़ा कम पढ़ते हैं, वो 3 इयर्स का उनका सिलेबस रहता है, तो उस हिसाब से वो जितना पढ़ते हैं उस हिसाब से 250 स्क्वायर मीटर तक का ही एरिया कवर करते हैं। और बीटेक वाले 4 इयर्स कवर करते हैं तो उनका थोड़ा सा ज़्यादा है। और वैसे ही आर्किटेक्ट, जैसे कि अब अभी आपको बताया डिप्लोमा और सिविल इंजीनियर, डिप्लोमा और इंजीनियर्स वाले, तो वैसे ही आर्किटेक्ट 5 साल पूरा ड्राइंग डिजाइन पढ़ते हैं, इसलिए उनको एरिया और ज़्यादा है। और जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ, और टाउन एंड कंट्री वाले मास्टर्स होते हैं, जो टाउन बनाते हैं, कंट्री बनाते हैं, वो मास्टर्स होते हैं, उनके पास लिमिट है कि टाउन और कंट्री प्लानिंग कर सकते हैं। तो ये पूरा लिमिटेशन मैंने बताया। अब मैं बात करने वाला हूँ सुपर बिल्टअप एरिया। ठीक है, अब मैं बात करने वाला हूँ सुपर बिल्टअप एरिया के बारे में। बिल्टअप एरिया तो मैंने बता दिया है यहाँ पे कि जहाँ पे प्लिंथ एरिया है वही आपका बिल्टअप एरिया है। Okay, super built up area समझा रहा हूँ। देखिए नाम से ही समझ आ रहा है सुपर बिल्टअप एरिया। और यहाँ पे जो ऑरेंज कलर का बाउंड्री है ये बता रहा है सुपर बिल्टअप एरिया। इसका मतलब कुछ भी चीज छूटा इसमें कुछ भी चीज नहीं छूटा है प्लॉट में। जो ये एरिया है, जैसे इमेजिन करेंगे, सुपर बिल्टअप एरिया का फॉर्मूला बोलने जा रहा हूँ, built up area plus area of common amenities. Okay guys, अभी कॉमन एमिनिटीज का क्या मतलब होता है? इसका मतलब कॉमन सुविधाएं, जैसे फ्लैट को इमेजिन करते हैं तो एक फ्लैट में क्या होता है कि स्टेयरकेस है, लिफ्ट भी है, लॉबी वाला एरिया भी है। जैसे स्टेयरकेस से एक इंसान चढ़ा अपने घर जाएगा, एक इंसान चढ़ा एक अपने घर जाएगा, तो स्टेयरकेस का क्या हो गया, वो कॉमन एरिया हो गया। तो जो कॉमन एरिया होता है वो सुपर बिल्टअप एरिया में आएगा। ओके, मतलब वो बिल्टअप के साथ ऐड हो जाएगा कहीं ना कहीं। तो यहाँ पे मैं बताना चाह रहा हूँ कि जो ये ब्लू मार्क है, ये जो आप देख रहे हो गाइस, ये जो ब्लू मार्क है ये आपका बिल्टअप हो गया। और अगर मैं बोलूँ सुपर बिल्टअप एरिया, उसमें क्या है, तो इतना पूरा एरिया, प्लस उसके बाद यहाँ पर देखो ये लिफ्ट है, ये लिफ्ट वाला एरिया, ये लॉबी, ये लिफ्ट के जस्ट बाहर, ये लिफ्ट के जस्ट बाहर निकलने वाला एरिया, लॉबी, और ये जो स्टेयरकेस हो रहा है ये भी आपका कहीं ना कहीं सुपर बिल्टअप एरिया में काउंट होगा, मतलब कॉमन एमिनिटीज में काउंट होगा। तो ये पूरे एरिया को जब हम सम करेंगे तो कहलाएगा super built up area. Okay guys, ये super built up area word क्यों यूज कर रहा हूं मैं, ये कभी ना कभी जब आप हाई राइज बिल्डिंग से डील करेंगे तो आपको वर्ड यूज करना पड़ेगा सुपर बिल्टअप एरिया। तो आप समझ जाएंगे कि सुपर बिल्टअप एरिया मतलब कुछ बात कर रहे हैं या यहाँ पे बिल्टअप के साथ common amenities. Common amenities such as lobby, lift, staircase, sometime garden, sometime swimming pool, club house. तो वो कॉमन चीजें हैं जिसके पैसे चार्ज होते हैं और वो पैसे सब पे इक्वलिटी, और वो जो पैसे होते हैं गाइस सब पे इक्वली डिवाइड होते हैं। मतलब मान लीजिए एक फ्लैट में अगर स्टेयरकेस का जो भी एरिया आ रहा है और उस फ्लैट में ब्लॉक में 6 फ्लैट्स है, 6 फ्लैट्स है, तो जितना भी एरिया कॉमन आएगा वो डिवाइड बाय 6 हो जाएगा उतने में, ठीक है। मतलब उस स्टेयरकेस का पैसा सभी लोग इक्वली डिवाइड करके देंगे बिल्टअप में एड ऑन करके। तो ये है सुपर बिल्टअप एरिया। ठीक है गाइस ये वीडियो का फर्स्ट पार्ट है। नेक्स्ट पार्ट में आप पढ़ेंगे floor area ratio, floor space index, ground और परसेंटेज कवरेज, नगर निगम बायलॉज एंड अनदर चेकलिस्ट के पॉइंट्स के बारे में आप पढ़ेंगे। तब तक के लिए दोस्तों बने रहिएगा इसी जोश और जुनून के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय civilguruji.